नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। साल 2020 की शुरुआत हो चुकी है, यानी कि अगर बात करें यहाँ पर राजनीति की, यानी कि आ, साल 2020 की शुरुआत जो है वो बीजेपी के लिए कुछ खास नहीं मानी जा रही है। जी हाँ, जिस तरह से आ, बता दें आपको कि महाराष्ट्र में आ, हुए जिला परिषद चुनाव में उसे अपने गढ़ में हार का मुंह देखना पड़ा है। ऐसे में कहा जा सकता है कि आ, साल 2020 की शुरुआत जो है वो बीजेपी के लिए कुछ खास नहीं मानी जा रही है। वहीं बता दें आपको कि कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। जी हाँ, बता दें आपको कि महाराष्ट्र में यहाँ पर अगर बात करें तो एनसीपी, shiv sena और कांग्रेस की महाअघाड़ी सरकार है, जहाँ पर कांग्रेस जो है कमज़ोर नज़र आ रही थी। यानी कि अगर महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो जिस तरह से बीजेपी और shiv sena ने गठबंधन कर चुनाव लड़ा था और गठबंधन का चुनाव लड़ने के बाद बीजेपी जो है बड़ी बड़ी पार्टी के रूप में उभरी, लेकिन यहाँ पर जिस तरह से shiv sena ने एनसीपी और कांग्रेस के साथ यहाँ पर गठबंधन कर सरकार बनाई है और बीजेपी यहाँ से सत्ता से बाहर है। वहीं अगर बात करें कि बीजेपी को हार का मुंह देखना पड़ा है नागपुर यानी कि महाराष्ट्र में हुए जिला परिषद चुनाव में। बता दें आपको कि नागपुर में भी चुनाव हार गई है। इन चुनावों में इकतीस सीटों के साथ कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो वहीं धापेवाड़ा में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा है। जी हाँ, जिस तरह से कांग्रेस यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है, एक तरह से कहा जाए तो कांग्रेस की वापसी यहाँ हो रही है। कांग्रेस की वापसी आप देख सकते हैं जिस तरह से हरियाणा में चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव, फिर महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव हुए, जबकि यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी जो है बीजेपी थी और उसके बाद shiv sena और एनसीपी, लेकिन कांग्रेस जहाँ पर चौथे नंबर पर थी, आज वहाँ पर shiv sena, एनसीपी और कांग्रेस की महाअघाड़ी सरकार है। यहाँ पर अब जिस तरह से महाराष्ट्र में वो चौथे नंबर पर थी, लेकिन अगर नागपुर की बात करें तो नागपुर में जिस तरह से जिस तरह से यहाँ पर बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा है और यहाँ पर महाराष्ट्र में हुई जिला परिषद चुनाव में जिस तरह से कांग्रेस बड़ी पार्टी बनकर उभर रही है, तो कहीं ना कहीं इसका असर जो है दिल्ली विधानसभा चुनाव में भी देखा जा सकता है। बता दें आपको कि दिल्ली विधानसभा चुनाव के लिए चुनावी बिगुल बज चुका है और चुनाव जो है आठ फरवरी को होगी। वहीं बता दें आपको कि महाराष्ट्र में जिस तरह से नए सियासी समीकरण बदलते रहे हैं, वहीं raj thackeray और फडणवीस के मुलाकात के बाद से भी कई तरह के अटकलें लगाई जाने जा लगी हैं, कयास लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर मनसे प्रमुख raj thackeray और फडणवीस के मुलाकात के बाद। खैर, आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।